Hello and welcome back to my YouTube channel Nalanda academy. आज के इस वीडियो में हम class twelfth economics new syllabus Maharashtra board का chapter number three B elasticity of demand, ये पार्ट टू वीडियो है। पार्ट वन वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है। आज हम Elasticity of Demand, ये जो थ्री बी चैप्टर है, इसमें price elasticity of demand basically study करने वाले हैं। ये बहुत ही ज़्यादा important question है, तो सबको अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं बोल रही हूँ आपको types of price elasticity of demand, types of price elasticity of demand ये क्वेश्चन है, ठीक है। पहले हमने क्या पढ़ा था, types of, types of elasticity पढ़ा था, जिसमें हमने इनकम elasticity पढ़ा था, क्रॉस elasticity और प्राइस elasticity. और आज हम पढ़ेंगे प्राइस elasticity के डिमांड, जो थर्ड टाइप है उसके भी डिमांड, उसके भी बहुत सारे अलग-अलग वेरियस टाइप्स हैं, ठीक है। प्राइस elasticity के बहुत सारे टाइप होते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम टाइप्स ऑफ प्राइस elasticity पढ़ने वाले हैं आज के इस वीडियो में, ठीक है। तो जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं करा है वो लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट ज़रूर करें, क्योंकि जब मैं लाइव आई थी तो बहुत सारे लोगों को पता नहीं चला, जस्ट बिकॉज उन्होंने नोटिफिकेशन बेल को टच नहीं किया होगा और ऑल पे सेलेक्ट नहीं किया होगा, तो ऐसा हो सकता है। तो नेक्स्ट टाइम जब भी मैं लाइव आऊँगी तो आपको नोटिफिकेशन पहले पहुँचेगा। फर्स्ट यहाँ पे जो टाइप्स है प्राइस elasticity का, उससे पढ़ने के लिए पहले हमें प्राइस elasticity को समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो प्राइस elasticity क्या है according to professor Alfred Marshall, okay. Professor Alfred Marshall क्या बताते हैं, प्राइस elasticity of demand एक रेशियो प्रोपोर्शनेट चेंज है क्वांटिटी डिमांडेड, मतलब एक रेशियो, ठीक है, एक पर्टिकुलर परसेंटेज चेंज आएगा किसमें, क्वांटिटी डिमांडेड में चेंज आएगा, ठीक है। समझो प्रोपोर्शनेट चेंज किसमें आएगा, quantity demanded of a commodity, मतलब एक कमोडिटी की जो डिमांड है उसमें चेंज आएगा, क्योंकि प्रोपोर्शनेट चेंज आएगा उसी कमोडिटी के प्राइस में। समझा सबको, एक कमोडिटी को जो डिमांड थी वो चेंज हो जाती है, ठीक है, क्यों, क्योंकि जो उसका प्राइस है वो चेंज हो रहा है, उसके प्राइस में प्रोपोर्शनेट चेंज आ रहा है, उसके प्राइस में क्या हो रहा है, प्रोपोर्शनेट चेंज आ रहा है। यही है प्राइस elasticity. यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटी डिमांडेड में चेंज क्यों आएगा, क्योंकि प्रोपोर्शनेट चेंज आ रहा है कमोडिटी के प्राइस के अंदर। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ प्राइस देखना है हमें, ये याद रखना है सबको। तो फर्स्ट टाइप है perfectly elastic demand, perfectly elastic, perfectly, ठीक है। ये जो डिमांड है इसे हमें अच्छे से स्टडी करना है, बहुत ईजी है, किसी को भी देखिए यहाँ पे आपको जब एक्सप्लेन करना है टाइप्स ऑफ price elasticity तो इम्पॉर्टेंट है कि आपको जब आप एक्सप्लेन करेंगे तो आपको ऐसे सिंबल भी बनाना पड़ेगा, ठीक है, सिंबॉलिकली भी डिमांड को एक्सप्लेन करना पड़ेगा। जैसे परफेक्टली इलास्टिक डिमांड, तो E D, E D is equals to यहाँ पे इन्फिनिटी का यहाँ पे सिंबल है, ठीक है, मतलब इनफाइनाइट, ठीक है, जो कभी भी ख़त्म नहीं होता, मतलब उसकी कोई भी बाउंड्री या फिर लिमिटेशंस नहीं होती है। तो इस फर्स्ट वाला जो टाइप है इसके अंदर बताया है when a slight और a zero change in the price, ठीक है, स्लाइट थोड़ा सा एकदम मामूली सा चेंज या फिर ज़ीरो चेंज किसके अंदर, प्राइस के अंदर आता है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, इनफाइनाइट चेंजेस आता है इन द क्वांटिटी डिमांडेड। तो इससे क्या होगा, इनफाइनाइट मतलब यहाँ पे कोई भी लिमिट नहीं है, कितना भी चेंज आ सकता है क्वांटिटी की डिमांड के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे बताया है कि जो भी प्राइस के अंदर ज़ीरो चेंज आया या फिर स्लाइट चेंज आया, उसकी वजह से क्वांटिटी डिमांडेड में चेंज आया। कैसा चेंज आया, इनफाइनाइट। इनफाइनाइट चेंज आया मतलब इसकी कोई लिमिट नहीं है, कितना भी चेंज हो सकता है। It is only a theoretical concept. For example, अब यहाँ पे मैं एक और पॉइंट बताऊँ कि ये जो एग्जाम्पल है इसे लिखना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। जब भी हम types of price elasticity explain करेंगे तो ये वाला जो, अ, एग्जाम्पल्स है, ठीक है, आपको एग्जाम्पल्स ज़रूर लिखने हैं और डायग्राम भी, अ, जो है बनाना है अपने आंसर के अंदर, डायग्राम को भी आपको बनाना है, ठीक है, डायग्राम भी बनाना है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल है, for example ten percent fall in price may lead to an infinite rise in demand, ठीक है। यहाँ पे समझो टेन परसेंट जो है प्राइस कम हो रहा है, एक कमोडिटी है, एक कमोडिटी के अंदर जो प्राइस है उसका पहले वो हंड्रेड रुपीज़ था, ठीक है, वो हंड्रेड रुपीज़ था। जब टेन परसेंट उस कमोडिटी का प्राइस कम हो जाता है, फॉल हो जाता है मतलब कम हो जाता है, ठीक है, वो कम हो जाता है, तो क्या होता है वो नाइन्टी रुपीज़ में प्रोडक्ट मिलने लगता है, कमोडिटी मिलने लगती है। जो भी आप ख़रीदते थे पहले, पहले हंड्रेड रुपीज़ का ख़रीदते थे, अब नाइन्टी रुपीज़ में मिलने लगा, क्योंकि टेन परसेंट क्या हुआ, फॉल आया प्राइस के अंदर, प्राइस के अंदर फॉल आया, ठीक है। तो क्या हुआ, इनफाइनाइट राइज हुआ डिमांड के अंदर, मतलब लोग है ना बहुत ही ज़्यादा ख़रीदने लगे उस चीज़ को, ऐसे मतलब सेल में जब जाते हैं लोग एकदम बहुत ज़्यादा ख़रीदने लगे वही कमोडिटी को, पता नहीं क्या हो गया लोगों के अंदर। तो इसीलिए क्या हुआ, इनफाइनाइट चेंज आया क्वांटिटी डिमांड के अंदर, लोग बहुत ज़्यादा खरीदने लगे, ठीक है, हमेशा याद रखना है।
अब यहाँ पे आपको सिंबॉलिकली यहाँ पे फॉर्मूला लिखने के पहले यहाँ पे आपको वर्ड्स के अंदर फॉर्मूला लिखना है, ये भी इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखना है, ये जो परफेक्टली इलास्टिक डिमांड है, E D is equals to percentage change in the quantity demanded upon percentage change in price. Okay, next यहाँ पे जो है हमें ऐसे डायग्राम बता, डायग्राम निकालना है। ये जो डायग्राम है देखिए यहाँ पे ये डायग्राम है परफेक्टली इनइलास्टिक का, ठीक है, परफेक्टली इनइलास्टिक का ये डायग्राम है। यहाँ पे आपको एक्स एक्सिस के ऊपर क्वांटिटी डिमांडेड मेजर करना है। ये है एक्स एक्सिस, यहाँ पर हम क्वांटिटी डिमांडेड मेजर करेंगे, क्वांटिटी डिमांडेड, और ये जो वाई एक्सिस है इसके ऊपर हमने प्राइस मेजर किया है, ठीक है, प्राइस मेजर किया है। और ये जो डिमांड कर्व है ये पैरेलल है एक्स एक्सिस से, ठीक है। ये जो हमारा जो डिमांड कर्व है, ठीक है, डिमांड कर्व है वो हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल मतलब ये ऐसे, ठीक है, ये हॉरिजॉन्टल है, फिर से बता दूं ये हॉरिजॉन्टल है और ये पैरेलल है किसके, एक्स एक्सिस के, एक्स एक्सिस के पैरेलल में जा रहा है डिमांड कर्व, ये है डिमांड कर्व और ये जा रहा है horizontal parallel to X axis, ठीक है। अब मैंने आपको डायग्राम के ऊपर भी बता दिया एक्सप्लेन करके, लास्ट में भी आपको पॉइंट में यही लिखना है, the demand curve is horizontal line parallel to X axis indicating perfectly elastic demand. Perfectly elastic demand में हमने क्या पढ़ा कि अगर ज़ीरो या फिर स्लाइट चेंज आता है प्राइस के अंदर तो क्वांटिटी डिमांड लोग बहुत ज़्यादा करते हैं, इनफाइनाइट करते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट वाला पढ़ते हैं हम। नेक्स्ट है perfectly inelastic demand, perfectly inelastic demand, ठीक है। इनइलास्टिक डिमांड के अंदर क्या है देखिए, when a percentage change in price has no effect on the quantity demanded, perfectly inelastic. Inelastic मतलब यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं आएगा। जब देखो इनइलास्टिक है तो यहाँ पे परफेक्टली का भी वर्ड यूज़ किया है, परफेक्टली इनइलास्टिक। परफेक्टली इनइलास्टिक से याद करने के लिए मैं आपको बता रही हूँ, परफेक्टली इनइलास्टिक मतलब यहाँ पे नो चेंज, ठीक है। यहाँ पे आप छोटा सा ये लिख कर भी याद कर सकते हैं, no change in quantity demanded, ठीक है। क्वांटिटी के डिमांड के अंदर कोई भी चेंज नहीं आएगा। When a percentage change in price has no effect on the quantity demanded. एक प्रोडक्ट की प्राइस या कमोडिटी की प्राइस कितनी भी चेंज हो जाए लेकिन उसकी क्वांटिटी डिमांड के ऊपर अफेक्ट नहीं पड़ता है। लोग कितना भी उसको ख़रीदते थे, पहले भी जितना ख़रीदते थे अब भी उतना ही ख़रीदते हैं, ठीक है। बिफोर जितना वो क्वांटिटी परचेस करते थे आफ्टर सम टाइम वो उतना ही क्वांटिटी डिमांड करेंगे। यहाँ पे कोई भी इंक्रीज डिक्रीज क्वांटिटी डिमांड के अंदर नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर चेंज होगा प्राइस के अंदर, लेकिन यहाँ पर नो चेंज होगा in the quantity demanded, no effect. ये लिखा है ना, no effect, no effect on the quantity demanded, कोई भी इफेक्ट नहीं होगा क्वांटिटी डिमांड के अंदर। तो इसे हम क्या बोलते हैं, perfectly inelastic demand, perfectly inelastic demand, ठीक है। अब यहाँ पे फिर से एक एग्जांपल है परफेक्टली इनइलास्टिक का, ये आपको लिखना है, मैंने जैसे पहले भी बताया ये इंपॉर्टेंट होता है। एग्जाम्पल तो आपको लिखना ही है, एग्जाम्पल इज मस्ट। यहाँ पे बताया है twenty percent fall in price will have no effect in on quantity demanded, ठीक है। अब देखो पहले प्रोडक्ट का प्राइस हंड्रेड रुपीज़ था, अब ट्वेंटी परसेंट फॉल हो गया, तो फॉर एग्जांपल के लिए मैं बता रही हूँ एट्टी रुपीज़ में हो गया वो कमोडिटी। तो क्या होता है, लोग ऐसा नहीं है कि उस कमोडिटी को ज़्यादा खरीदने लगते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, उसकी क्वांटिटी डिमांड में बिल्कुल भी चेंज नहीं आएगा, उसकी क्वांटिटी डिमांड में बिल्कुल भी चेंज नहीं आएगा। नो इफेक्ट, नो इफेक्ट मतलब उसकी क्वांटिटी जितनी पहले लोग डिमांड करते थे अब भी लोग उतना ही डिमांड करेंगे, नो इफेक्ट, कोई भी चेंज नहीं आएगा, कोई भी इफेक्ट उसके ऊपर नहीं होगा क्वांटिटी डिमांड के ऊपर। In practice such a situation rarely occurs. अभी पहले जो परफेक्टली इलास्टिक डिमांड था वो तो हाइपोथेटिकल और एक थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट है। थियोरेटिकल मतलब जो थ्योरीज में होता है, फर्स्ट वाला जो हमने पढ़ा था, ठीक है। अब ये सेकंड है परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड। तो यहाँ पे बताया है कि ये बहुत ही कम केसेस में होता है, रेयरली ऑकर्स, रेयरली मतलब कभी-कभी कुछ ही टाइम पर ये ऑकर होती है सिचुएशन। व्हेन प्राइस, ये देखिए यहाँ पे ये भी इम्पॉर्टेंट लाइन है, when price rises from OP to OP one और when price falls from OP to OP two, demand remains unchanged at OQ. Therefore the demand curve is vertical straight line parallel to Y axis. अभी ये जो है ये है एक्सप्लेनेशन ऑफ द डायग्राम। जब हम डायग्राम बनाते हैं तो हमें ये एक्सप्लेनेशन डायग्राम को देखकर लिख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा इजी है। अभी मैं आपको डायग्राम से बताती हूँ, ठीक है। किसी को भी यहाँ पे टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, जब ये डायग्राम देखेंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा। ये देखो, ये है परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड। क्या है ये? परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड। रुको मैं लिख देती हूँ, परफेक्टली परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड, यहाँ पे क्या होगा, बिल्कुल भी इफेक्ट नहीं आएगा, बिल्कुल भी इफेक्ट नहीं आएगा, ठीक है। परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड का ये डायग्राम है। यहाँ पे एक्स एक्सिस के ऊपर हमें क्वांटिटी डिमांडेड मेजर करना है और वाई एक्सिस के ऊपर हमें प्राइस मेजर करना है। ओके, यहाँ तक सबको समझा डायग्राम। उसके बाद में यहाँ पर देखिए, अब ये जो प्राइस है, ठीक है, यहाँ पे ये जो प्राइस का लाइन दिया है, यहाँ पे पहले तो एक पी है, फिर जब हम थोड़ा ऊपर जाते हैं मतलब प्राइस इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। मैंने आपको बहुत बार बताया है, जब हम वाई एक्सिस के ऊपर ऊपर अपवर्ड मूव करते हैं, ठीक है, ऊपर की तरफ मूव करते हैं, ये देखो अपर है, ऊपर जा रहे हैं हम, ठीक है, तो ये बढ़ रहा है, ठीक है, ये बढ़ रहा है, याद रखना ये बढ़ रहा है। और जब हम नीचे डाउनवर्ड एरो में बताती हूँ वाई एक्सिस के ऊपर, मतलब ये कम हो रहा है, ठीक है, क्या हो रहा है, प्राइस कम हो रहा है, प्राइस क्या हो रहा है, प्राइस कम हो रहा है, ये याद रखना है सबको, प्राइस कम हो रहा है। प्राइस जब हम डाउनवर्ड के एरो दिखाते हैं तो क्या इंडिकेट करते हैं, डिक्रीज इन प्राइस, ठीक है, डिक्रीज इन प्राइस। और जब हम ऊपर की तरफ एरो बताते हैं मतलब इंक्रीज इन प्राइस, जो पहले कमोडिटी का प्राइस था मतलब हंड्रेड था, तो आप कितना हो गया, वन फिफ्टी हो गया, मतलब ये पी वन है। और पी टू मतलब डिक्रीज हो गया, पहले हंड्रेड था तो कितना हो गया, अब एट्टी हो गया। तो मैंने अब एग्जाम्पल भी बता दिया आपको। अब ये डायग्राम देखो, ऊपर क्या बताया था हमें, डायग्राम का एक्सप्लेनेशन क्या है, देखिए डायग्राम का एक्सप्लेनेशन है when price rises from OP to OP one. मैंने आपको क्या बताया, जब ओपी, ये देखो ओपी, ये जो प्राइस है ये क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है ओपी वन तक, ठीक है, ओपी वन तक इंक्रीज हो रहा है। तो क्या हो रहा है यहाँ पर, ये जो ओ से ओ पी वन तक प्राइस इंक्रीज हो रहा है, इससे क्या हो रहा है, क्वांटिटी डिमांड, ये जो क्वांटिटी डिमांड है ओ क्यू, ये जो ओ क्यू जो क्वांटिटी डिमांड थी इसमें बिल्कुल भी चेंज नहीं आ रहा है, इसमें बिल्कुल भी चेंज नहीं आ रहा है, ठीक है। और जब ओ पी से प्राइस क्या होता है, डिक्रीज हो जाता है, ओ पी यहाँ पे क्यू है, ओ पी से लेकर डिक्रीज हो जाए है जब प्राइस ओ पी टू तक आता है तभी भी हमारी क्वांटिटी डिमांड उतनी ही रहती है। ये देखो ये इतनी ही डिमांड है पहले भी और बाद में भी इतनी डिमांड है, सब टाइप में इतनी ही डिमांड है, ठीक है। तो यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं आ रहा है डिमांड के अंदर। और ये जो स्ट्रेट लाइन है पैरेलल टू वाई एक्सिस, ठीक है, straight line parallel to Y axis, Indicating perfectly inelastic demand. ये लिखना सबको ज़रूरी है। आई होप सबको समझ रहा होगा। नेक्स्ट हम स्टडी करते हैं unitary elastic demand. Unitary elastic demand E D is equals to one. अब यहाँ पे क्या है, यूनिटरी इलास्टिक डिमांड मीन्स यहाँ पे जितना परसेंटेज चेंज आएगा प्राइस के अंदर, सिमिलरली उतना ही परसेंटेज चेंज आएगा क्वांटिटी डिमांडेड के अंदर, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर फिफ्टी परसेंट से चेंज आएगा प्राइस के अंदर तो क्वांटिटी डिमांडेड भी कितना होगा, फिफ्टी परसेंट से ही यहाँ पर चेंज आएगा, मतलब सेम टू सेम यहाँ पर चेंजेस आने वाले हैं। When a percentage change in price leads to proportionate change in quantity demanded, then said it to be the unitary elastic. ठीक है, यहाँ पे मैंने आपको बताया कि जो सिमिलर, यहाँ पे सिमिलर एक ही जैसा मतलब इक्वल चेंज आएगा, ठीक है, इक्वल चेंज आएगा, यूनिटरी मतलब सेम, ठीक है, एग्जैक्टली सेम यहाँ पर चेंज आने वाला है। जितना प्राइस में चेंज आएगा उतना ही क्वांटिटी डिमांड के अंदर चेंज आने वाला है, सिमिलर चेंजेस आने वाले हैं। For example fifty percent fall in price, अगर एक, अ, जो प्रोडक्ट है उसका फिफ्टी परसेंट फॉल हो जाता है प्राइस के अंदर, तो क्या होता है, commodity demand leads to fifty percent rise in quantity demanded. तो लोग फिफ्टी परसेंट क्या करते हैं, ज़्यादा उस चीज़ को ख़रीदने लगते हैं, ठीक है, उस चीज़ को कितना फिफ्टी परसेंट ज़्यादा खरीदने लगते हैं। क्वांटिटी डिमांडेड कितनी बढ़ जाती है, बढ़ जाती है, ठीक है, क्वांटिटी डिमांड कितनी बढ़ जाती है, क्वांटिटी डिमांड फिफ्टी परसेंट बढ़ जाती है। अब यहाँ पे देखिए ये डायग्राम है यूनिटरी इलास्टिक डिमांड, ये यूनिटरी इलास्टिक डिमांड का डायग्राम है। ये डायग्राम देखिए, यहाँ पर एक्स एक्सिस के हमें क्वांटिटी डिमांडेड मेजर किया है, वाई एक्सिस के हमने ऊपर प्राइस मेजर किया है, ठीक है। और ये एक यूनिटरी इलास्टिक डिमांड है, इसलिए ये जो आपको दिख रहा है कि जितना प्राइस के अंदर चेंज आ रहा है, ये देखो प्राइस के अंदर जितना चेंज आ रहा है उतना ही चेंज किसमें आ रहा है, क्वांटिटी डिमांडेड के अंदर आ रहा है, इसलिए E D is equals to one है। और ये स्लोप आपको ऐसा कर्व में ही बनाना है, ठीक है। When price falls from OP to OP1 50%, demand rises from OQ to OQ1. देखो ये जो प्राइस था OP था पहले, फिर ये डिक्रीज हो जाता है OP1 तक, ठीक है। तो क्या होता है, जो क्वांटिटी डिमांडेड पहले OQ थी तो अब वो कितनी हो गई OQ1, ठीक है। तो जितना क-, जो प्राइस था वो कम हो गया परसेंटेज फिफ्टी परसेंट, तो फिफ्टी परसेंट ही क्वांटिटी डिमांड के अंदर चेंज आने वाला है, ठीक है। ये सबको समझा होगा, ये बहुत ही ज़्यादा इजी है, मतलब same to same quantity demand के अंदर चेंज आने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको इन्होंने एग्जाम्पल भी दिया है, देखिए। <clears throat> फॉर एग्जाम्पल परसेंटेज चेंज आता है, ये जो फॉर्मूला है आपको लिखना है, परसेंटेज चेंज आता है क्वांटिटी डिमांड के अंदर, ठीक है, परसेंटेज, और ये जो ट्रायंगल का साइन है ये है चेंज, ठीक है, ये है क्या, चेंज, ठीक है, ये चेंज होता है। और यहाँ पे आपको फिफ्टी फिफ्टी लिख देना है, मतलब परसेंटेज फिफ्टी आ रहा है और यहाँ पे भी फिफ्टी आ रहा है, तो जब हम इसे कट करेंगे तो क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। इसलिए क्या है, E D is equals to zero, E D is equals to zero, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको बताया है when price falls from O P to O P one fifty percent, demand rises from O Q to O Q one fifty percent. Therefore the slope of the demand curve is rectangular hyperbola. ये जो है लाइन, ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट लाइन है, ठीक है, इम्पॉर्टेंट लाइन है ये वाली रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। इसको क्या बोलते हैं, डिमांड कर्व को रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बोलते हैं। और अब हम नेक्स्ट जो है टाइप्स ऑफ price elasticity में स्टडी करने वाले हैं relatively elastic demand. Relatively elastic demand यहाँ पे समझने के लिए मैं आपको बता दूं कि इलास्टिक डिमांड यहाँ पे क्या होने वाला है, यहाँ पे प्राइस से क्या होने वाला है, जो क्वांटिटी डिमांड है उसके अंदर चेंज आने वाला है, क्योंकि यहाँ पर इलास्टिक लिखा है, ठीक है। जब भी वर्ड इलास्टिक आएगा मतलब यहाँ पर चेंज होने वाला है, यहाँ पे क्या होगा, क्वांटिटी डिमांड के अंदर चेंज होगा, यहाँ पे क्वांटिटी डिमांड के अंदर क्या होगा, चेंज होगा। और जब इन इलास्टिक, इन आ जाता है ना इलास्टिक के अंदर, इन इलास्टिक, तो क्या होता है यहाँ पे जो कमोडिटी है वो बढ़ती नहीं है, ठीक है, क्वांटिटी डिमांड में इंक्रीज नहीं होता है, क्वांटिटी जो डिमांड की जाती है उसमें इंक्रीज नहीं होता, उसमें डिक्रीज होता है। इन इन इलास्टिक यही है, सिंपल फॉर्म में मैंने आपको बताया है। इन इलास्टिक मतलब उसमें ज़्यादा चेंज नहीं आएगा, उसमें कम चेंज आएगा, ठीक है। अगर एक फिफ्टी परसेंट लोग जो प्राइस है वो चेंज हुआ तो जो क्वांटिटी डिमांडेड है इन इलास्टिक में वो कम हो जाती है, वो ट्वेंटी फाइव परसेंट हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ पे हम फोर्थ वाला स्टडी करेंगे, relatively elastic demand. When a percentage change in price leads to more than the proportionate change in quantity demanded. यहाँ पे देखो ये जो परसेंटेज चेंज आ रहा है प्राइस के अंदर, इससे क्या हो रहा है, मोर देन प्रोपोर्शनेट, मतलब बहुत ही ज़्यादा चेंज आ रहा है क्वांटिटी डिमांडेड के अंदर, मोर देन द प्रोपोर्शनेट, ठीक है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा चेंज आएगा क्वांटिटी डिमांड के अंदर, then the demand is said to be relatively elastic demand. For example, example से हमें अच्छे से समझेगा। देखिए फिफ्टी परसेंट फॉल हो रहा है प्राइस के अंदर, ठीक है। एक कमोडिटी है, एक प्रोडक्ट है जिसका प्राइस में फिफ्टी परसेंट फॉल हो रहा है, फिफ्टी परसेंट फॉल हो रहा है, तो क्या होता है, quantity demand, quantity demand hundred percent, ठीक है, हंड्रेड परसेंट से इंक्रीज हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। यहाँ पे जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ हो गई है, मतलब डबल हो गई है। पहले फिफ्टी, मतलब फिफ्टी परसेंट जो फॉल आया रिलेटिवली इलास्टिक डिमांड के अंदर, फिफ्टी परसेंट फॉल आया प्राइस के अंदर, ठीक है। फिफ्टी परसेंट फॉल किसमें आया, प्राइस के अंदर फॉल्स आया, तो क्या हुआ हंड्रेड परसेंट, मतलब यहाँ पे डबल राइज हो गया क्वांटिटी डिमांड के अंदर, लोग बहुत ज़्यादा खरीदने लगे वही प्रोडक्ट को। अब यहाँ पे डायग्राम है रिलेटिवली इलास्टिक डिमांड का, रिलेटिवली रिलेटिवली, ठीक है, लिख देती हूँ मैं, relatively, relatively elastic demand. Elastic demand यहाँ पे देखिए, जो एक्स एक्सिस है वहाँ पे हम क्वांटिटी डिमांड मेजर करेंगे, वाई एक्सिस पे हम प्राइस मेजर करेंगे। यहाँ पे प्राइस मेजर करने वाले हैं हम। तो यहाँ पे देखो, ये डायग्राम अच्छे से देखो, यहाँ पे कैसा आपको ये जो कर्व है ये कैसे दिख रही है, ये कर्व, ये जो कर्व है ये फ्लैटर स्लोप है, ठीक है, फ्लैटर स्लोप, फ्लैटर है। ये जो कर्व कैसी है, ये है फ्लैटर, ठीक है, फ्लैटर है। तो यहाँ पे जब प्राइस है।